नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का edu talk India के इस करंट अफेयर सेगमेंट के वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे 10 सवालों के और उनके जवाब और उनके छोटे-छोटे डिस्क्रिप्शन पर भी हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, यदि आप भी एसएससी या फिर यूपीएससी या फिर किसी भी तरह की गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और ऐसे केस में खास करके जीएस सेगमेंट की अगर बात करें तो ढेर सारे क्वेश्चन आते हैं और उन क्वेश्चन आंसर को याद करना जो है एक बहुत ही कठिन टास्क होता है। तो मैं आपको इस वीडियो में एक बुक के बारे में सजेस्ट करूंगा जिसका नाम है मेमोरी पावर। इसमें ढेर सारे क्विजेस, ढेर सारे तरीके, ढेर सारे प्रैक्टिस ऐसे दिए गए हैं जहां आपको बहुत इजी वे में, बहुत फनी तरीके से आपकी जो मेंटल एबिलिटी है याद करने की, चीज़ों को दिमाग में रखने की, चीज़ों को स्टोर करने की, उस क्षमता को बढ़ाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि अपने दिमाग को जो लर्निंग पावर है उसको इम्प्रूव करे तो मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस बुक को ज़रूर से ख़रीदें। और अगर इस बुक के बारे में आप परचेस करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहां पर आप क्लिक करके आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं। और इसका पब्लिशिंग डेट ऐसे पुरानी बुक है, 1 जनवरी 2014 को यह पब्लिश हुई है, लेकिन बहुत ही बेहतरीन बुक है। तो एक बार मैं रिकमेंड ज़रूर करूंगा कि आप इस बुक को ज़रूर से पढ़ें। तो पहला सवाल ये है कि स्वावलंबन सशक्त-मेगा अभियान भारत के महिला उद्यमियों उद्यमियों के परिसंघ यानी कि COWE की बात करें और डैश द्वारा शुरू किया गया, यानी किसके साथ मिलकर के शुरू किया गया है अगर इसकी बात करें तो इसका जवाब सिडबी, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक ने भारत के महिला उद्यमियों के परिसंघ के साथ साझेदारी में स्वावलंबन सशक्त-मेगा अभियान शुरू किया है। यह स्टैंड अप इंडिया योजना को बढ़ावा देने के लिए एक वेबिनार श्रृंखला है। चलिए आज के दूसरे सवाल की ओर बढ़ते हैं। ब्रह्मपुत्र वैली फ़र्टिलाइज़र्स कारपोरेशन लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? तो इसका जवाब है असम। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल देख लें। ब्रह्मपुत्र वैली फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन लिमिटेड असम की दिल्ली नदी के तट पर स्थित है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने उर्वरक विभाग को यूरिया निर्माण इकाइयों के सुचारू संचालन के लिए BVFCL नामरूप को 100 करोड़ रुपए के अनुदान सहायता प्रस्ताव को मंजूरी दी। तीसरे सवाल की बात करें, भारतीय नौसेना ने नौसेना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के अंडर वाटर डोमेन में अनुसंधान के लिए किस संस्था के साथ भागीदारी की है?
तो इसका जवाब है आईआईटी दिल्ली। इसके बारे में आपको बता दूं कि भारतीय नौसेना और आईआईटी दिल्ली ने हाल ही में नौसेना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के अंडर वाटर डोमेन में अनुसंधान पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। 1970 के दशक के बाद से आईआईटी दिल्ली में centre for applied research and electronics द्वारा पानी के नीचे इलेक्ट्रॉनिक्स में नौसेना के लिए महत्वपूर्ण तकनीकों का विकास किया गया है। दोस्तों, आज का चौथा सवाल है, किस भारतीय बैंक ने अपनी ई डीलर योजना के तहत इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के साथ समझौता किया है? तो इसका जवाब है पंजाब नेशनल बैंक। इसके बारे में आपको बता दूं, पंजाब नेशनल बैंक ने तेल कंपनी के डीलरों को दो करोड़ रुपए तक प्रदान के लिए करने के लिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के साथ में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इस एमओयू के तहत बैंक कम ब्याज दरों, शून्य मार्जिन और न्यूनतम या शून्य संपार्श्विक आवश्यकताओं के साथ क्रेडिट सुविधा प्रदान करेगा। तो पांचवा सवाल है, RBI किस अधिनियम के प्रावधानों के तहत बैंकों से निकासी को प्रतिबंधित करता है? जवाब है बैंकिंग विनियमन अधिनियम। इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड नासिक से निकासी पर प्रतिबंध लगाया है। यह कदम बैंकों की वर्तमान तरलता स्थिति के कारण छह महीने के लिए उठाया गया है। RBI के अनुसार यह प्रतिबंध छह महीने की अवधि के लिए लागू रहेगा। यह प्रतिबंध RBI द्वारा बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधान के अनुसार लगाया गया है। छठा जो हमारा सवाल है, भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास कौन सा है जो हिंद महासागर क्षेत्र में आयोजित किया जा रहा है? जवाब है ट्रॉपेक्स। इसके डिटेल्स को देखते हैं। Theatre level operational readiness exercise, जिसको ट्रॉपेक्स 21 के नाम का नाम दिया गया, भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा अभ्यास है। यह हिंद महासागर क्षेत्र में आयोजित किया जा रहा है। इसमें भारतीय वायुसेना, सेना और भारतीय तटरक्षक बल भी शामिल हैं। सातवां सवाल है, ट्विटर के मेड इन इंडिया विकल्प का नाम क्या है जो हाल ही में खबरों में था? तो इसका जवाब है कू। कू ऐप के बारे में आपने सुना होगा। केंद्रीय मंत्री और देश के सरकारी विभाग कू एप्लीकेशन पर खाते स्थापित कर रहे हैं। इसे ट्विटर के मेड इन इंडिया विकल्प के रूप में देखा जा रहा है। यह ऐप 2020 में सरकार के आत्मनिर्भर ऐप इनोवेशन चैलेंज के विजेताओं में से एक थी। आठवें सवाल की ओर बढ़ते हैं। सामाजिक न्यायिक और आधिकारिकता मंत्रालय द्वारा दिए आंकड़ों के अनुसार देश भर में छियासठ हजार छः सौ बानवे बानवे मैनुअल मैला ढोने वालों की पहचान की गई है। February 2021 तक उत्तर प्रदेश में सैंतीस हज़ार तीन सौ नवासी सबसे अधिक मैनुअल मैला मैला ढोने वालों की पहचान की गई है। इसके बाद महाराष्ट्र, उत्तराखंड और असम का स्थान है। यह भी घोषणा की गई थी कि पिछले पाँच वर्षों में सीवर और टैंकों की सफाई करते समय 340 लोगों की मौत हुई है। नौवें सवाल की ओर, किस देश ने विश्व दलहन दिवस मनाने का प्रस्ताव रखा था? तो इसका जवाब है बुर्किना फासो। संयुक्त महा राष्ट्र महासभा ने 2016 को अंतर्राष्ट्रीय दलहन के रूप में अपनाया था। पश्चिम अफ्रीका के एक देश बुर्किना फासो ने विश्व दलहन दिवस मना, मनाने का प्रस्ताव रखा था। 2019 में 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस के रूप में घोषित किया गया था। उस, इसका उद्देश्य देश भर में दालों के प्रति जागरूकता और पहुंच को बढ़ाना और दालों को वैश्विक भोजन के रूप में मान्यता देना है। हम दसवें सवाल की ओर, किस भुगतान कंपनी ने घोषणा की वह क्रिप्टो करेंसी को अपने नेटवर्क में शामिल करेगी? तो इसका जवाब है मास्टर कार्ड। मास्टर कार्ड ने घोषणा की है कि वह सीधे अपने नेटवर्क पर कुछ चुनिंदा क्रिप्टो करेंसी का समर्थन करेगा। इसने इस बात पर प्रकाश डाला है कि यह स्थिर सिक्कों या क्रिप्टो करेंसी को तरजीह देगा। तो दोस्तों, ये थे हमारे आज के दस करंट अफेयर्स के सवाल। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आए होंगे। जितने भी सवाल हैं आप नोट कर लें और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही करंट अफेयर्स के सवाल जवाब जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए और अपने दोस्तों के बीच में उसको शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और आने वाले वीडियो का इंतज़ार कीजिए। आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो तक के लिए नमस्कार।